नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UKSSSC GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ 20 मार्च से लेकर के 31 मार्च तक की जितने भी सारी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उनको। तो दोस्तों, इससे पहले पार्ट वन और पार्ट सेकंड आ चुका है इसका। तो पार्ट वन में हमने एक तारीख से लेकर के दस तारीख तक के जो मार्च के current affairs हैं उनको डिस्कस किया था, और पार्ट टू में हमने क्या किया था कि जो दस मार्च से बीस मार्च तक के हैं। तो अगर आप लोगों ने वो पार्ट नहीं देखे हैं तो यहाँ पे उनका लिंक आ रहा होगा, तो वो जाके आप उनको देख लीजिए। इसके अलावा जो ये वीडियो होने वाली है तो इस वीडियो के साथ हमने लगभग मार्च के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो सारे के सारे कवर कर दिए हैं। तो दोस्तों जो ये मार्च के current affairs है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, न सिर्फ उत्तराखंड के एग्ज़ाम के लिए, बाकी UPSC, CGL, SSC, EPFO, other state जितने भी हैं सबके लिए जहां भी current affairs सिलेबस में है ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। लेकिन अगर हम खासकर बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में जो पेपर आने वाला है forest guard का, जो कि नौ अप्रैल को होगा, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि हमने नोटिस क्या किया है कि इससे पहले जो दो तीन एग्ज़ाम हुए हैं तो उनके बेस पे अगर हम उनका एनालाइज करें तो हमें ये देखने में आता है कि जो नया जो एक्सपर्ट्स आए हैं, जो नए एग्ज़ाम सेट करने वाले हैं, ठीक है, जब पेपर लीक हुआ था तो उसके बाद उन्होंने वो पूरा चेंज कर दिया था, सारे जो एग्ज़ाम को एग्ज़ाम सेट करने वाले हैं जो उनके एक्सपर्ट्स हैं वो नए आए थे। तो वो क्या कर रहे हैं, उनका एक माइंड सेट है, उनका माइंड सेट ये है, वो current affairs दे रहे हैं, लेटेस्ट current affairs. वो आपको छः महीने पुराना करंट नहीं पूछ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं सिर्फ एक महीने पहले, दो महीने पहले या तीन महीने पहले का current affairs. ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पटवारी का पेपर आपने देखा होगा, तो पटवारी का पेपर हुआ था फरवरी में, ठीक है, फरवरी ग्यारह या बारह को हुआ था वो, तो उसमें जनवरी का करंट आया था और दिसंबर का करंट आया था। उसके अलावा जब कनिष्ठ सहायक का पेपर हुआ था जो पाँच तारीख को हुआ था, पाँच मार्च को, तो उसमें क्या आया था, उसमें current affairs आया था, फरवरी का current affairs आया था मोस्टली, और कुछ जनवरी का भी आया था। तो ध्यान रखना कि ये दो तीन जो पहले के महीने हैं ना उनका पूछ रहा है। तो अब आप ये देख लो कि forest guard का पेपर है नौ अप्रैल को, तो इसमें जो current affairs आएगा तो वो मार्च का current affairs इसलिए अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसमें चांसेस है कि जनवरी से लेकर के मार्च तक का current affairs देंगे, लेकिन मार्च का जो current affairs है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, और उसके अलावा आप फरवरी का भी पढ़ सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो या अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन होता है उसे प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों जैसे कि मैं बता चुका हूं कि march 2023 के current affairs इस वीडियो के साथ पूरे कंप्लीट होने वाले हैं और इस वीडियो में 20 मार्च से लेकर के 31 मार्च तक की current affairs रहने वाली है। इसके साथ अगर आप हमारे साथ Instagram पे जुड़ना चाहते हो तो ये हमारे Instagram का हैंडलर है, और अगर आपको इस वीडियो की या अन्य वीडियो की जो पीडीएफ वगैरह चाहिए होती है वो चाहिए होगी तो आप हमारे ये टेलीग्राम पे दो पेजेस हैं, ये दो ग्रुप हैं, इन पे जुड़ सकते हो। तो अब आ जाते हैं आज के पहले पॉइंट पे।
तो current affairs में पहला पॉइंट है कि वैश्विक आतंकवाद सूचकांक भारत तेरहवें स्थान पर, अफगानिस्तान शीर्ष पर। तो वैश्विक आतंकवाद सूचकांक जो आया है रिसेंटली 2023 में, तो इसमें बोला गया है कि भारत आतंकवाद के मामले में तेरहवें स्थान पर है, यानी कि भारत तेरहवें नंबर का ऐसा देश है दुनिया का जहाँ पे आतंकवादी जो घटनाएं होती है वो ज़्यादा होती है। इसमें जो पहला स्थान है वो है अफ़गानिस्तान, क्योंकि आपने देखा होगा कि अफ़गानिस्तान में क्या है, आतंकवाद की जो घटनाएं होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। उसके अलावा जो अगला पॉइंट आता है ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, जिसे Hindi में बोलेंगे विश्व प्रसन्नता सूचकांक 2023, इसमें जो भारत का जो स्थान है वो कितना है, वो है 126वां स्थान। और फिनलैंड जो है वो दुनिया का सबसे खुशहाल देश है। तो फिनलैंड लगातार पाँच छः सालों से दुनिया का सबसे खुशहाल देश में रैंक वन पे बना हुआ है। और ध्यान रख लेना कि जो 2023 वाली जो खुशहाली रिपोर्ट है ना, हैप्पीनेस रिपोर्ट, तो उसमें भारत का जो स्थान है वो है 126वां। और इससे पहले वाली जो हमने 2022 में जो रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड हैप्पीनेस की, उसमें भाई उसमें भारत का स्थान कितना था, उसमें भारत का स्थान कितना था, 136। तो भारत ने क्या किया है, 10 अंकों का यानी कि 10 रैंक का उछाल किया है इस बार। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। अगला पॉइंट है रणवीर सिंह बने दो। तो हाल ही में क्या हुआ है कि रणवीर सिंह को 2022 में भारत का जो सबसे मूल्यवान, सॉरी खिलाड़ी नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे ये पर्सनैलिटी होगा, ठीक है, खिलाड़ी नहीं होगा, हाँ। तो ये जो है सबसे आ, क्या बोलते हैं, फेमस पर्सनैलिटी है या फिर सेलिब्रिटी आप बोल सकते हो, ठीक है। तो रणवीर सिंह ने क्या किया है, विराट कोहली को पछाड़ा है। इससे पहले विराट कोहली बने हुए थे पहले नंबर पे, तो अब 2022 के लिए सबसे जो फेमस जो पर्सनैलिटी बन गई है या जो सेलिब्रिटी बन गई है वो कौन से हैं, वो है रणवीर सिंह। अगला जो पॉइंट आता है वो आता है कि भारत सरकार ने सात, ये नंबर याद रख लेना थोड़ा, ठीक है। भारत सरकार ने सात एकीकृत वस्त्र क्षेत्र और परिधान, इसको शॉर्ट में बोलते हैं पीएम मित्रा पार्क, तो पूरा नहीं आएगा, शॉर्ट में ही देख लेना। तो पीएम मित्रा पार्क है, तो पीएम मित्रा पार्क जो है वो सात पार्क खोलेगा भारत। अगला पॉइंट है महाराष्ट्र के लातूर में भीमराव अंबेडकर की सत्तर फीट की ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है भारत ने हरा जहाज निर्माण का वैश्विक हब बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है और वो लक्ष्य है कितना, 2023 का। तो डायरेक्ट क्या पता सीधा लक्ष्य पूछ सकता है कि कितना लक्ष्य है, तो वो है 2030 का। अगला पॉइंट है भारत के कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर द्वारा राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल पर डिजी क्लेम नामक एक नया प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है नैनीताल के देवस्थल में एशिया के सबसे बड़े चार मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया है। ये क्वेश्चन वैसे पुराना है क्योंकि पहले घोषणा हुई थी तो उस टाइम पे भी करंट में आया था, तो अब जब उद्घाटन हो गया है तो उस टाइम पे अभी भी करंट में आया है ये। तो आपको इसमें दो चीज़ें ध्यान रखना है कि ये देवस्थल है और ये कहाँ पे आता है, ये नैनीताल में आता है। दूसरा क्या ध्यान रख लेना है कि व्यास वगैरह है वो है चार मीटर का, तो ये चार मीटर पॉइंट ध्यान में रख लेना, हो सकता है कि वो डायरेक्ट मीटर पूछ ले कि कितने मीटर का व्यास है उसका। अगला पॉइंट है असम ने Mission life style for environment, इसे शॉर्ट में लाइफ बोलते हैं, इसका उद्घाटन किया है। अगला पॉइंट है, तंथे पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य बना तमिलनाडु का अठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य। तो इसमें क्वेश्चन किस प्रकार से आ सकता है, वो डायरेक्ट पूछ लेगा कि हाल ही में चर्चाओं में रहा तंथे पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है, तो ये किसमें है, ध्यान रखना, ये तमिलनाडु में स्थित है। अगला पॉइंट है कि हल्द्वानी में बनेगा उत्तराखंड का पहला खेल विश्वविद्यालय। तो उत्तराखंड राज्य में खेल को देखते हुए, क्योंकि उत्तराखंड खेल के मामले में अभी राष्ट्रीय स्तर पर बहुत ज़्यादा पिछड़ा हुआ है, तो जैसे तो आपने देखा होगा कि हरियाणा और महाराष्ट्र जैसे ऐसे राष्ट्र, ऐसे राज्य हैं जो खेल के मामले में बहुत अग्रणी है। तो इसी वजह से उत्तराखंड ने भी क्या किया है, उत्तराखंड ने भी खेल में बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे उत्तराखंड का पहला खेल विश्वविद्यालय खोलने का आ, मतलब घोषणा की है। और ये कहाँ बनेगा, ये बनेगा आपका हल्द्वानी में। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ इस क्वेश्चन के पेपर में पूछे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अगला पॉइंट है, बांग्लादेश ने चीन की मदद से कॉक्स बाजार में स्थापित किया सबमरीन बेस। तो बांग्लादेश ने क्या किया, अभी एक सबमरीन बेस स्थापित किया है कहाँ पे, तो एक कॉक्स बाजार है बांग्लादेश में, एक कोई जगह है, तो वहाँ पे किसकी मदद से, चीन की मदद से। वैसे ये पॉइंट इसमें थोड़ा इंपॉर्टेंट बस ये देखना है कि ध्यान रख लेना कि चीन की मदद से किया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल अल सिसी ने ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक के सदस्य बनने की घोषणा की। तो आपको पता होगा कि जो ब्रिक्स है, तो ब्रिक्स में पांच देश है, Brazil, Russia, India, China and South Africa. तो मिस्र के राष्ट्रपति ने क्या किया है, ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक के सदस्य बनने की घोषणा की है। अगला पॉइंट है, a matter of heart education in India नामक पुस्तक किसने लिखी है, ये लिखी है अनुराग बेहर ने। नेक्स्ट पॉइंट है, आयकर विभाग ने करदाताओं के लिए ए I S app देकर राहत दी है। तो ये जो ए I S app है ये किसकी है, ये है आयकर विभाग की। नेक्स्ट पॉइंट है, विराट कोहली बने लग्जर के ब्रांड एम्बेसडर। तो आपने पेन देखा होगा, पेन का एक ब्रांड है, ठीक है, स्टेशनरी ब्रांड है, लग्जर की रबड़ आते हैं, शॉर्पनर आते हैं, पेन वगैरह भी आती है, पेंसिल आती है। तो इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं, विराट कोहली। अगला पॉइंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ललित कुमार गुप्ता को क्या किया गया है, कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का नया सीएमडी बनाया गया है। सीएमडी यानी कि चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर, या आप इसको नॉर्मली अध्यक्ष भी बोल सकते हो। तो ये कौन बने हैं, कॉटन कॉरपोरेशन के ललित कुमार गुप्ता। नेक्स्ट पॉइंट है, जयंती चौहान करेंगी बिस्लरी इंटरनेशनल का नेतृत्व। तो जो आप बिस्लरी पानी पीते हो ना, जैसे बिस्लरी की जो बॉटल्स आती है, तो अब इसकी जो आ, मतलब चेयरमैन बोल सकते हो या आप इसकी, या इसका नेतृत्व आप कौन करेगी, तो ये करेगी जयंती चौहान। अगला पॉइंट है, भारत की हॉकी खिलाड़ी है सलीमा टेटे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सलीमा टेटे, इनको दो वर्ष के लिए भारत से एशियाई हॉकी फेडरेशन की एथलीट एम्बेसडर के लिए चुना गया है, ठीक है। तो सलीमा टेटे क्या बनी है, एथलीट एम्बेसडर, किसकी, एशियाई हॉकी फेडरेशन की। तो दो सालों के लिए बनी है ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
नेक्स्ट पॉइंट है जी आर एस सी ने, जी आर एस सी क्या है, ये एक कंपनी है, तो जी आर एस सी ने most silent ship I N S Androth Hooghly नदी में लॉन्च की। तो इसका ये जो आई एन एस एंड्रोथ है इसका एक उपनाम है, मोस्ट साइलेंट शिप है इसका नाम, तो इसको हुगली नदी में लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो ये नाम ध्यान रख लेना, आई एन एस एंड्रोथ। भारत और अगला पॉइंट है, भारत और यूनाइटेड किंगडम की नेवी ने कोंकण 2023 युद्धाभ्यास किया। तो भारत और यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रख लेना कि कोंकण 2023 जो युद्धाभ्यास हुआ है उसमें भारत ने किसके साथ प्रतिभाग किया है, तो ये किया है यूनाइटेड किंगडम, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। अगला पॉइंट है, रतन टाटा को मिला ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, तो ये जो सम्मान है ये रतन टाटा को मिला। फिर अगला है जेफरी बावा, उस जगह मौजूद होना आवश्यक है। ये एक्चुअली में क्या है, ये एक प्रदर्शनी है, ठीक है, और इसको गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट में उद्घाटन किया गया इसका। तो जेफरी बावा, ये इसमें अगर भारत का जो रिलेशन है ना वो श्रीलंका के साथ है, ठीक है, ये ध्यान रख लेना, यहाँ पे लिखना भूल गया मैं, तो श्रीलंका इसमें आ जाएगा, ठीक है। जेफरी बावा जो है, जेफरी एक कंपनी है और ये श्रीलंका और भारत से संबंधित है। अगला जो पॉइंट है वो है 2023 के लिए संगीत कलानिधि पुरस्कार किसको दिया गया है, ये मिला है बॉम्बे जयश्री को, तो ये नाम ध्यान रख लेना। नेक्स्ट पॉइंट है very very important, Louis Caffarelli है, इनको 2023 का एबल पुरस्कार प्रदान किया गया, ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला पॉइंट है, भारत ने जी ट्वेंटी से संबंधित बी ट्वेंटी सम्मेलन को कहाँ आयोजित किया है, तो ये सम्मेलन आयोजित हुआ है गंगटोक, ठीक है, और गंगटोक कहाँ पड़ता है, ये सिक्किम में पड़ता है, तो सिक्किम के गंगटोक में बी ट्वेंटी सम्मेलन आयोजित हुआ है। अगला पॉइंट है, प्रधानमंत्री ने दिल्ली में ग्लोबल मिलेट सम्मेलन, यानी कि आप इसको ग्लोबल, अ, श्री अन्न सम्मेलन भी बोल सकते हो, ठीक है, इसका आयोजन किया है, कहाँ किया है, दिल्ली में। नेक्स्ट पॉइंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नेशनल यूथ कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है, ये भी नई दिल्ली में हुआ है। अगला पॉइंट है, वर्ल्ड टीबी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है, ये हुआ है वाराणसी में। और भारत ने क्या बोला है, भारत ने ये लक्ष्य किया है, भारत का जो लक्ष्य है टीबी को ख़त्म करने का ये 2025 है, तो भारत का लक्ष्य है कि 2025 तक भारत अपने देश में टीबी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देगा। तो वर्ल्ड टीबी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है, ये हुआ है वाराणसी में। अगला पॉइंट है, आईआईटी दिल्ली जो है वो इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए दुनिया के शीर्ष 50 जो इंस्टीट्यूट यानी कि जो संस्थान है उसकी सूची में शामिल हो गया है, तो ध्यान रख लेना नाम कौन सा ही है, आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट पॉइंट है, इंटेल की शुरुआत करने वाले गार्डन मूर का निधन हो गया है। तो ये क्वेश्चन आपका करंट में भी आ सकता है और कंप्यूटर में भी आ सकता है डायरेक्ट। संपन्ना रमेश शेलार, तो संपन्ना रमेश शेलार ने क्या किया है, इन्होंने अंडर 21 वर्ग में श्रीलंका के तलाई मन्नार से लेकर के तमिलनाडु के धनुषकोडी तक पाक जल डमरू मध्य में तैरने के लिए सबसे तेज भारतीय बनकर नया कीर्तिमान स्थापित करवाया है। ये स्थापित होगा यहाँ पे, ठीक है।
स्थापित किया है। ओके, तो अब आपको ये ध्यान रख लेना है कि श्रीलंका से जो तमिलनाडु तक तैर कर आई है ये, बस बस इतना ध्यान रख लेना है, ठीक है। यह है संपन्ना रमेश चुलार। अगला पॉइंट है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, पॉइंट है डब्ल्यू पी एल 2023। तो वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 जिसका पहला संस्करण मतलब 2023 में हुआ था, तो इसमें क्या किया है, इसमें मुंबई इंडियंस ने क्या किया है, दिल्ली कैपिटल्स को फाइनल मैच में हराया था। तो इस बार की जो डब्ल्यू पी एल 2013 की जो विजेता बनी है वो कौन बनी है, वो मुंबई इंडियंस बनी है। और ये इनका पहला खिताब है। पहला खिताब क्या मतलब डब्ल्यू पी एल इसी साल से स्टार्ट हुआ तो पहला खिताब ही होगा फिर इसका। ये मुंबई इंडियंस का पहला भी है और डब्ल्यू पी एल का भी अपने आप में पहला है। तो ये जीता है मुंबई इंडियंस ने। और ध्यान रख लेना किसको हराया है, दिल्ली कैपिटल्स को। अब यहाँ से दो पॉइंट और इंपॉर्टेंट बनते हैं, एक आता है ऑरेंज कैप और एक आता है पर्पल कैप। तो ऑरेंज कैप जो मिली है वो दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान थी ये मैग लेनिंग, तो मैग लेनिंग को मिली है क्या, ऑरेंज कैप। और पर्पल कैप जो मिली है वो मिली है हेली मैथ्यूज़ को, और हेली मैथ्यूज़ ये मुंबई इंडियंस की खिलाड़ी थी। अब इसमें ध्यान रख लेना कि ऑरेंज जो कैप होती है वो मिलती है सर्वाधिक रन के लिए, ठीक है, और पर्पल कैप मिलती है सर्वाधिक विकेट के लिए। तो जिसके सबसे ज़्यादा रन होंगे पूरे आईपीएल में, मतलब जो डब्ल्यूपीएल में सबसे ज़्यादा रन किसके थे, मैग लैनिंग के थे, वो इस तरीके से भी घुमा के पूछ सकता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा विकेट थे हेली मैथ्यूज़ की। अगला पॉइंट है 2023 आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप, ठीक है, तो ये चैंपियनशिप होगा यहाँ पे। तो चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण जीते हैं, तो भारत ने चार स्वर्ण जीते हैं। और आपको ये याद रखना है कि इनके कौन-कौन से नाम हैं जिन्होंने ये स्वर्ण जीते हैं। तो एक है सावित्री बूरा, दूसरी है नीतू घंघास, तीसरी है निखत जरीन और चौथी है लवलीन बोरगोहेन। तो अगला पॉइंट है आईसीसी लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस। तो आईसीसी की जो जनरल इंश्योरेंस की कंपनी है आईसीसी लोम्बार्ड, इसने क्या किया है, एनीवेयर कैशलेस नामक एक पहल शुरू की है। कौन सी पहल, एनीवेयर कैशलेस, ठीक है। तो ये एनीवेयर कैशलेस पहल किसने शुरू की है, आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड ने। अगला पॉइंट है तमिलनाडु में मोरे ईल की नई प्रजाति की खोज की गई है। अरावली पर्वत श्रृंखला के चार राज्यों में अरावली ग्रीन वॉल पर्यावरण परियोजना शुरू की जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है पीएम मोदी ने कॉल बिफोर यू डिग नामक ऐप लॉन्च किया है जो अंडरग्राउंड यूटिलिटी जैसे ऑप्टिकल फाइबर केबल को नुकसान से बचाने के लिए है। अगला पॉइंट है अमित शाह ने नई दिल्ली में वैदिक हेरिटेज पोर्टल का शुरुआत किया है। तो वैदिक हेरिटेज पोर्टल का उद्घाटन कहाँ किया है, तो ये किया है नई दिल्ली में। नेक्स्ट पॉइंट है इसरो ने श्रीहरिकोटा में L M V three M three slash one web India two mission की लॉन्च किया। तो ये जो मिशन है L M V three M three slash one web India two. तो ये मिशन इसरो ने लॉन्च किया है और इस मिशन में ध्यान क्या रखना है आपको, तो जो ये वन वेब है इसमें क्या है कि ये वन वेब एक कंपनी का नाम है और ये कंपनी क्या करती है, इंटरनेट से संबंधित जो भी सैटेलाइट है उनको लॉन्च करवाती है। फिर जो बाकी दुनिया की जो कंपनीज़ हैं जैसे एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, जियो, तो ये सब लोग क्या करते हैं यहाँ से इंटरनेट की सर्विसेज खरीदते हैं इन इन कंपनियों से, ठीक है। तो ये वन वेब एक क्या है, कंपनी है जो कि इंटरनेट से संबंधित है। अगला पॉइंट है गुलाम नबी आज़ाद की आत्मकथा आज़ाद जल्द जारी होगी। तो प्रश्न आएगा कि आज़ाद किसकी आत्मकथा है, तो ये है गुलाम नबी आज़ाद की, तो इनके नाम में ही आज़ाद आ रहा है तो टफ नहीं है याद करना। अगला पॉइंट है इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने वायु प्रहार अभ्यास किया। तो अगला पॉइंट है कृष्ण प्रकाश ने गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति बने। तो कृष्ण प्रकाश जो कि एक आईपीएस अधिकारी हैं, इन्होंने सबसे इन्होंने क्या किया है, ये पहले ऐसे आ, मतलब व्यक्ति बने हैं जिन्होंने गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा जो गुफाएं हैं महाराष्ट्र में वहाँ तक तैरकर मतलब रास्ता तय किया है। अगला पॉइंट है नामीबिया से कूनो नेशनल पार्क में लाई गई मादा चीता सारा की मौत हो गई है। तो नाम ध्यान रख लेना सारा, वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि उस मादा जो चीता है उसका क्या नाम था। अगला पॉइंट है 2024 तक अमेरिका की बराबरी कर लेगा भारत का हाईवे इंफ्रा। तो भारत जो है हाईवे हाईवे के मामले में दूसरे नंबर पे है। तो सबसे ज़्यादा हाईवे वगैरह किस में है, सड़क जो ढांचा है सबसे ज़्यादा किस में है, सबसे बड़ा वो है अमेरिका में, तो उसके बाद भारत आ जाएगा। तो 2024 तक क्या कर लेगा भारत, अमेरिका के बराबरी कर लेगा। अगला पॉइंट है फर्स्ट सिटीजन बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया है। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि सिलिकॉन वैली बैंक क्या है, अमेरिका का एक बैंक है और जो कि कोलैप्स हो गया है, ठीक है। और तो उस बैंक का अधिग्रहण अब किसने किया है, फर्स्ट सिटीजन बैंक ने। नेक्स्ट पॉइंट है, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ब्राज़ील के पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा रूसेफ। तो जो डिल्मा रूसेफ है ये क्या बनी है, ये न्यू डेवलपमेंट बैंक जो कि ब्रिक्स बैंक भी जिसको बोलते हैं, तो ब्रिक्स का जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है तो ये उसकी नई अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट पॉइंट है एसबीआई ने वृक्षारोपण के लिए 48 लाख रुपए दान करने की घोषणा की। तो सीधे सीधे प्रश्न आ सकता है कि वृक्षारोपण के लिए 48 लाख रुपए दान करने की घोषणा किस बैंक ने की, तो यह है एसबीआई। नेक्स्ट पॉइंट है एनपीसीआई ने यूपीआई भुगतान के लिए पीपीआई शुल्क की सिफारिश की है। अभी पीपीआई शुल्क क्या होता है, तो इसका पूरा नाम है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट। अब इसमें क्या होता है कि दो हज़ार रुपये से अधिक के लेन देन पर क्या होगा, 1.1% जो है वो पीपीआई शुल्क लगेगा। नेक्स्ट पॉइंट है पीएफआरडीए ने लोकपाल की आयु सीमा को पैंसठ वर्ष से बढ़ाकर सत्तर वर्ष की है। तो पीएफआरडीए ने बोला है कि जो लोकपाल की आयु सीमा है जो अभी तक पैंसठ साल थी उसको बढ़ा करके कितनी हो जाएगी, अब वो सत्तर वर्ष हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है एक्सिस बैंक ने डिजिटल भुगतान के लिए पिन ऑन मोबाइल तकनीक पर आधारित माइक्रो पे लॉन्च किया है। तो आपको डायरेक्ट याद करना है कि माइक्रो पे किसने लॉन्च किया है, ये किया है एक्सिस बैंक ने, तो ये पॉइंट हो जाएगा। अगला पॉइंट है भारत मूल की मनमीत कोलन क्या बनी है, ये अमेरिका का एक राज्य है कनेक्टिकट, तो इसकी सहायक पुलिस प्रमुख बनी है। अगला पॉइंट है, कश्मीर की आलिया मीर को वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 मिला। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 किसको मिला? ये आलिया को मिला, ठीक है। आलिया कौन? आलिया भट्ट नहीं, आलिया मीर, लेकिन आप इसको आलिया भट्ट से भी याद कर सकते हो। अगला पॉइंट है, संघाई सहयोग संगठन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक कहाँ होगी? वो होगी नई दिल्ली में। नेक्स्ट पॉइंट है, सऊदी अरब बना संघाई सहयोग कॉरपोरेशन का संवाद साझेदार। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा कि सऊदी अरब क्या बना, जो एस सी ओ ने संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका संवाद साझेदार बना। नेक्स्ट पॉइंट है, असम के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो सीधे सीधे प्रश्न आ सकता है कि चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड किसको मिला है? तो ये मिला है तपोवन नामक एनजीओ को। नेक्स्ट पॉइंट है, टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं बांग्लादेश के शाकिब उल हसन। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रख लेना। नेक्स्ट पॉइंट है, चिली में इंस-, इंसान में पाया गया बर्ड फ्लू का पहला केस। अगला पॉइंट है, भारत की कांगड़ा चाय को मिला यूरोपीय संघ का जीआई टैग। तो इस चीज़ को नोट कर देना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी। अगला पॉइंट है, केंद्र ने लॉन्च की नई विदेश व्यापार नीति 2023। अब जो नई विदेश व्यापार नीति 2023 है, इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि इसके तहत 2030 तक 2 ट्रिलियन तक के निर्यात का लक्ष्य रखा गया है। अगला जो पॉइंट है वो है आईपीएल में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो यह है क्रिस गेल के नाम। नेक्स्ट पॉइंट है, छत्तीसगढ़ में 1 अप्रैल से मिलेगा शिक्षित बेरोजगारों को पच्चीस सौ रुपये का बेरोजगारी भत्ता। तो पर महीने पच्चीस सौ रुपये दिए जाएंगे जो भी शिक्षित बेरोजगार है छत्तीसगढ़ में। अगला पॉइंट है, बराक ओबामा को पछाड़कर ट्विटर पर सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले व्यक्ति कौन बने हैं? Elon Musk. नेक्स्ट पॉइंट है, आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन हैं? यह है विराट कोहली। ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, राहुल बोस के नाम पर रखा गया उड़ीसा में रग्बी स्टेडियम। ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है, हिमाचल के कांगड़ा में H three N two influenza virus का पहला मामला मिला है। तो मैं इससे पहले वाली वीडियो में भी ये जो इन्फ्लुएंजा वायरस है एच थ्री एन टू, इसके बारे में बता चुका हूँ। अगला पॉइंट है, और ये पॉइंट है कि 30 जून 2023 तक बढ़ाई गई पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की समय सीमा। तो अब आते हैं प्रमुख दिवसों पे। तो जो 20 मार्च से लेकर के जो 31 मार्च तक जो इंपॉर्टेंट डेज है उनको देखते हैं। पहला आता है अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, जिसे वर्ल्ड हैप्पीनेस डे भी बोलते हैं। ये मनाया जाता है 20 मार्च को। अगला आता है विश्व मौखिक स्वास्थ्य दिवस, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे। ये भी मनाया जाता है 20 मार्च को, ठीक है। तो ओरल हेल्थ भी मनाया जाता है 20 मार्च को और हैप्पीनेस भी मनाया जाता है 20 मार्च को, हैप्पीनेस डे। फिर आता है विश्व कविता दिवस, तो ये मनाया जाता है 21 मार्च को। फिर है विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस, तो ये भी मनाया जाता है 21 मार्च को।
अगला जो है वो है विश्व जल दिवस, ये मनाया जाता है 22 मार्च को, ये इंपॉर्टेंट है अपने आप में, ठीक है। अगला जो दिवस है वो है विश्व मौसम विज्ञान दिवस, तो ये मनाया जाता है 23 मार्च को। इसके अलावा विश्व टीबी दिवस जो है वो 24 मार्च को मनाया जाता है और विश्व थिएटर दिवस, इसको हम विश्व रंगमंच दिवस भी बोलते हैं, ये मनाया जाता है 27 मार्च को। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप इसकी पीडीएफ हमारा जो Telegram Channel है UKSSSC, सॉरी इसमें चार एस हो गया है, एक एस नहीं होगा, तो UKSSSC GUIDE है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। मार्च की जितनी भी वीडियोज़ हैं तीनों वीडियोज़ को देख लेना, जिसने नहीं देखा है फिर से बोल रहा हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में भी उनका लिंक दे दूँगा और आप उनको प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो। तो फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।